तो गाइज OnePlus Nord 3 को लॉन्च हुए और मुझे इसे यूज़ करते हुए लगभग अब चार महीने हो चुके हैं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको ये फ़ोन लेना चाहिए नहीं, यहाँ पे क्या क्या अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं और क्या यहाँ पे इश्यूज़ या फिर प्रॉब्लम्स मैंने इसी फ़ोन के साथ में फेस की है। सो लेट्स बिगिन. पहले बात करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे हमें दो कलर वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। एक है मिस्टी ग्रीन जिसमें हमें ग्लॉसी फिनिशिंग दी गई है। इस कलर की बैक पे हमें बहुत ही ज़्यादा रिफ्लेक्शंस देखने को मिलती है और यहाँ पे फिंगरप्रिंट्स भी ईजिली अट्रैक्ट कर लेता है। दूसरी तरफ है टेम्पेस्ट ग्रे जो कि यहाँ पे मैट फिनिशिंग के साथ में आता है। बहुत ही एक स्मूथ फिनिशिंग दी गई है। हालांकि दोनों ही ग्लास के ही मटेरियल के हैं, बट ओवरऑल जो इन हैंड फीलिंग है ग्रे कलर की बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है, बट दिखने में ग्रीन कलर अच्छा दिखता है। वैसे बात करें प्रोटेक्शन की तो यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है पीछे की तरफ और फ्रंट साइड पे भी यहाँ पे एक चाइनीज़ कंपनी की प्रोटेक्शन यूज़ की गई है। उसी के साथ यहाँ पे मैं आईफोन स्टाइल फ्लैट फ्रेम देखने को मिलता है जो कि प्लास्टिक का बना हुआ है, फिर भी इसकी इन हैंड फीलिंग काफ़ी प्रीमियम लगती है। उसी के साथ में ये फ़ोन काफ़ी स्लीक और लाइट वेट भी है। फिर राइट साइड में हमें OnePlus का आइकॉनिक अलर्ट स्लाइडर भी देखने को मिलता है जिससे आप अपने फ़ोन को साइलेंट या फिर वाइब्रेट पे स्विच कर सकते हो। और टॉप साइड में आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है जिसकी मदद से आप अपने एसी या फिर टीवी को कंट्रोल कर पाओगे। उसी के साथ में अगर बात करें हैप्टिक मोटर की तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्वालिटी के हैप्टिक्स दिए गए हैं। चाहे टाइपिंग करना हो या फिर वॉल्यूम स्लाइडर को अप और डाउन, आपको एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का हैप्टिक फीडबैक नोटिस हो जाएगा। अब बात करें नेटवर्क और कनेक्टिविटी की तो इस फोन में हमें मल्टीपल फाइव जी बैंड्स देखने को मिल जाते हैं और फाइव जी कनेक्टिविटी में मुझे अभी तक तो कोई इशू फेस नहीं हुआ। यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्वालिटी का नेटवर्क हमें देखने को मिलता है और वाईफाई स्पीड्स भी बहुत ही बढ़िया है। कॉलिंग के वक्त भी मुझे यहाँ पे कोई इशू फेस नहीं हुआ और इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी बहुत ही अच्छे से काम कर लेता है। वैसे इस फ़ोन में भी हमें out of the box Google dialer देखने को मिलता है जिसकी मदद से आप जो है कॉल रिकॉर्डिंग ईजिली नहीं कर सकते क्योंकि एक तो यहाँ पे ये वार्निंग दे देता है और ऑटोमेटिक का यहाँ पे सपोर्ट नहीं देगा। तो इसके लिए आपको ओ डायलर ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, जो कि आती है ओप्पो की तरफ से। अब बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पे है 6.74 इंचेस की 1.5 के रेजोल्यूशन वाली 120 हर्ट्ज ओलेड स्क्रीन जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की यहाँ पे देखने को मिल जाती है। उसी के साथ में जो बेजल्स है यहाँ पे बहुत ही कम दिए गए हैं। ओवरऑल जो डिस्प्ले व्यूइंग एक्सपीरियंस है बहुत ही कमाल का है। ऑलमोस्ट फ्लैगशिप लेवल की डिस्प्ले क्वालिटी हमें इस फ़ोन में देखने को मिल जाती है। बहुत ही ब्राइट डिस्प्ले है, उसी के साथ में शार्प रेजोल्यूशन होने के कारण ओवरऑल जो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी कमाल का हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड है वो भी काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट है। अब बात करें कुछ कॉन्स की तो जैसे मैंने पहले ही बताया हुआ है कि यहाँ पे ये मीडियाटेक से रिलेटेड एक इशू है कि जब भी आप H D R videos play करते हो यूट्यूब में तो आपको थोड़ी सी ओवर शार्पनिंग नोटिस हो जाएगी। हालांकि यह बहुत ही मेजर इशू नहीं है, बट फिर भी अभी तक जितने भी फ़ोन्स मैंने मीडियाटेक के चिपसेट के साथ में यूज़ किया है उन सारे ही फ़ोन्स में मैंने यही चीज़ नोटिस की हुई है। उसी के साथ में अगर बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे बात करते हैं इसी चिपसेट के बारे में। तो इस फोन में दिया गया है हमें डायमेंसिटी 9000 चिपसेट, उसी के साथ में है L P D D R five X RAM और यू एफ एस की थ्री पॉइंट वन स्टोरेज। अब बात करें ये फ़ोन कैसा परफॉर्म करता है डे टू डे यूजेस में तो यहाँ पे तो कोई भी इशू नहीं है, बहुत ही स्मूथ और फास्ट है। डे टू डे यूज़ में तो आपको कोई भी लैग्स और स्टेटस महसूस नहीं होंगे। उसी के साथ में अगर बात करें गीकबेंच स्कोर की तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा हमें देखने को मिल जाता है।
गेमिंग की बात करें तो गेमिंग भी अच्छी खासी आप कर पाओगे। हालांकि लॉन्ग टर्म गेमिंग के लिए ये इतना फ़ोन अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो डायमेंसिटी का नाइन थाउजेंड चिपसेट है वो काफ़ी जल्दी गर्म हो जाता है। तो अगर आप इस फ़ोन पे हाई परफॉर्मेंस मोड को ऑन कर लेते हो और गेमिंग की जो मैक्सिमम सेटिंग्स है उस पर सेट करके आप गेम्स खेलते हो और वो भी बहुत ही लंबे समय तक, तो आपको ये फ़ोन इशू ज़रूर से देगा, क्योंकि यहाँ पे ये फ़ोन जल्दी वार्म हो जाता है और गेमिंग परफॉर्मेंस की इतनी स्टेबल हमें देखने को नहीं मिलती। अब बात करते हैं कैमराज की, तो इससे भी मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो चुका था लॉन्च पे। हालांकि यहाँ पे OnePlus ने अपडेट्स पुश कर दिया है कैमरा को ट्यून करने के लिए, फिर भी मुझे लगता है कि कैमरा के जो रिजल्ट्स है वो इतने कुछ खास हमें देखने को नहीं मिलते। प्राइमरी कैमरा में तो यहाँ पे फिफ्टी एम पी का I M X eight ninety Sony का सेंसर दिया गया है, उसी के साथ में ओ I S का सपोर्ट तो है ही। हालांकि फोर के वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करते हो तो यहाँ पे ओ I S का सपोर्ट हमें उसमें देखने को नहीं मिलता, बहुत ही ख़राब स्टेबलाइजेशन ओवरऑल दिए हैं। हालांकि टेन एटी पी वीडियो में आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। इमेज क्वालिटी में डे टाइम में यहाँ पे आपको ओवर शार्पनिंग तो नोटिस होगी और मल्टीपल अपडेट्स के बाद भी ये इशू अभी तक फिक्स नहीं किया गया। इसके जो एट एम पी का अल्ट्रा वाइड है वो भी डिसेंट सही परफॉर्म कर लेता है और टू एम पी का मैक्रो तो ऑलमोस्ट यूजलेस ही है। हालांकि इसकी जो फ्रंट कैमरा है सिक्सटीन एम पी का वो भी ठीक ठाक परफॉर्म कर लेता है। जो इशूज़ थे यहाँ पे स्टार्टिंग से बहुत ही सैचुरेटेड इमेजेस है, ओवर शार्पनिंग का इशू है और स्टेबलाइजेशन ख़राब है, ये सारे इश्यूज़ अभी तक फिक्स नहीं किए गए और मुझे नहीं लगता कि ये इशू कभी फिक्स होगा भी। उसी के साथ मैं अगर बात करूँ कुछ अच्छी चीज़ों की तो इसकी लो लाइट परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है, प्राइस के हिसाब से मैं कहूँगा वन ऑफ द बेस्ट है। नॉर्मल और पोर्ट्रेट इमेजेस भी ये अच्छे खासे क्लिक कर लेता है। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि इसका कैमरा प्राइस के हिसाब से डिसेंट है, इससे अच्छे कैमरा वाले फ़ोन्स इस प्राइस रेंज में और भी ज़्यादा अवेलेबल है। उसके साथ में अगर बात करें बैटरी की तो ये नंबर वन इशू रहा है स्टार्टिंग से ही और अभी तक ये फिक्स नहीं हुआ। और मैंने बहुत सारे यूज़र्स को नोटिस किया है इसी के बारे में बात करते हुए कि बैटरी सबसे बड़ी उनकी कंसर्न रही है nord 3 के साथ में। यहाँ पे एक तो फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी तो दी है, उसके साथ में एटी वाट की फास्ट चार्जिंग। अगर बात करें अच्छी चीज़ की तो एटी वाट की फास्ट चार्जिंग काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पे बहुत ही क्विकली ये फ़ोन चार्ज हो जाता है। बट जो बैटरी यहाँ पे कैपेसिटी के हिसाब से ये बैटरी इतनी अच्छी चलती नहीं है। और इसका जो मेन रीज़न मुझे लगता है यहाँ पे है मीडियाटेक का डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड चिपसेट। ये चिपसेट जो है वो जल्दी हीट कर लेता है और पावर भी ज़्यादा कंज्यूम करता है स्नैपड्रैगन के चिपसेट्स के कंपैरिजन में। इसी की वजह से जो इसकी बैटरी है बहुत ही जल्दी ड्रेन हो जाती है। यहाँ पे OnePlus ने अभी तक मल्टीपल अपडेट्स फिक्स किए हैं, हर एक अपडेट के चेंज लॉग में बैटरी का फिक्स यहाँ पे मेंशन किया गया है। फिर भी यहाँ पे जो बहुत सारे लोग जो है अभी तक कंप्लेन करते रहे कि इसकी बैटरी बहुत ही जल्दी ड्रेन हो जाती है और मैंने भी ये खुद नोटिस किया हुआ है। नॉर्मल यूज़ पे मुझे इस फ़ोन पे मिलता है पाँच छः घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम और हैवी यूज़ पे तो सिर्फ तीन चार घंटे का। हालांकि battery life user to user depend करती है। अगर आप nord 3 यूज़ कर रहे हो तो अपना जो एक्सपीरियंस रहा है बैटरी लाइफ के साथ में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है आपके यूजेस के हिसाब से। अब बात करते हैं सिक्योरिटी और फीचर्स की, तो यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो तो काफ़ी अच्छा है, रिलायबल है। फेस अनलॉक भी बहुत ही अच्छे से काम कर लेता है। स्पीकर की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है यहाँ पे और डुअल स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं और क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छे हैं, लाउड और क्लियर भी है। वैसे इस फ़ोन में हमें ऑफिशियल आईपी रेटिंग तो देखने को नहीं मिलती, ना ही यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। अब आते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ, तो इस फ़ोन में आउट ऑफ द बॉक्स दिया गया था OxygenOS 13.1 और अभी के लिए मेरे इस फ़ोन पे चल रहा है अक्टूबर सिक्योरिटी पैच पे। और यहाँ पे जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है। यहाँ पे तो हमें कोई ब्लोटवेयर और एड्स तो देखने को नहीं मिलते, काफ़ी क्लीन और स्मूथ यूआई है। उसी के साथ में यहाँ पे हमें बहुत सारे कस्टमाइजेशन के फीचर्स भी दिए गए हैं। आप अपने आइकन्स को सेट कर सकते हो, अलग अलग आइकन पैक इंस्टॉल कर सकते हो इसी लॉन्चर में। उसी के साथ में यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के बहुत सारे फीचर्स है, उसी के साथ ओप्पो का ओमोजी और बहुत सारे फीचर्स जो कि कलर ओएस में थे वही सारे अब OxygenOS में भी अवेलेबल हो चुके हैं। तो यहाँ पे ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, यूज़ करने में भी इस फ़ोन को मज़ा आता है। और अपडेट्स के मामले में भी OnePlus ने अभी तक अच्छा काम कर लिया है। ऑलमोस्ट मुझे मंथली अपडेट्स यहाँ पे इस फ़ोन पे मिलते रहे हैं अभी तक, और ये लेटेस्ट अक्टूबर सिक्योरिटी पैच पे चल रहा है। हालांकि अभी ये नवंबर का महीना है तो देखना पड़ेगा कि अब नवंबर सिक्योरिटी पैच कब आता है इस फ़ोन पे। वैसे अगर बात करें अपडेट पॉलिसी की तो ये पहला नॉर्ड सीरीज़ का फ़ोन है जिसमें हमें मिलेंगे 3 मेजर OS अपडेट्स और 4 इयर्स के सिक्योरिटी पैचेस, जो कि सेम है फ्लैगशिप OnePlus 11R की तरह। तो यहाँ पे software update की पॉलिसी और अपडेट की स्पीड भी बहुत ही अच्छी है इस फ़ोन के मामले में, और मुझे सॉफ्टवेयर भी इस फ़ोन का काफ़ी अच्छा लगता है। अब OxygenOS 14 का बीटा जो है इसके लिए ऑलरेडी अवेलेबल हो चुका है और स्टेबल अपडेट मुझे लगता है कि इस साल के एंड तक इसे मिल जाएगा। बात करें कंक्लूजन की तो ये one of the most balance smartphone है इस प्राइस रेंज में, स्पेशली जब ये 35,000 के प्राइस रेंज पे लॉन्च किया गया था तो बहुत सारे लोगों को लगा था कि ये ओवर प्राइस्ड है। और इसका मेन रीज़न ये था कि OnePlus 11R भी हमें सिर्फ थोड़े ही एक्स्ट्रा प्राइस गैप पे मिल रहा था, जो कि एक काफ़ी बढ़िया डील थी nord 3 के कंपैरिजन में। तो इसी की वजह से अब OnePlus ने इस फ़ोन की प्राइस काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस कर दी है और अब ये फ़ोन आपको ऑलमोस्ट डिस्काउंट से मिलाकर 28,000 तक भी देखने को मिल सकता है, जो कि इस फ़ोन के लिए काफ़ी बढ़िया प्राइस है। तो इस प्राइस को कंसिडर करते हुए यहाँ पे हमें बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की डिस्प्ले, डिज़ाइन, अच्छी क्वालिटी के कैमराज, लो लाइट में चार्जिंग भी बहुत ही बढ़िया है और सॉफ्टवेयर भी बहुत ही अच्छा है। तो इन सारी चीज़ों को मिलाकर ये काफ़ी वर्थ ही डील हो जाती है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। हालांकि अगर गेमिंग परफॉर्मेंस आपकी हाईएस्ट प्रायोरिटी हो और बैटरी लाइफ आपको बहुत ही बढ़िया चाहिए तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं होगा। इससे अच्छा आप Nord C3 को ले लीजिए, उसमें आपको अच्छी बैटरी लाइफ भी देखने को मिल जाएगी nord 3 के कंपैरिजन में। तो यही था ओवरऑल मेरा रिव्यू इसी 4 मंथ की यूजेज में OnePlus Nord 3 के साथ में। अगर आप इस फ़ोन को यूज़ कर रहे हो तो अपना जो ओवरऑल एक्सपीरियंस रहा है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में शेयर कर दीजिएगा और बाकी लोगों की हेल्प कर लीजिएगा जो भी इस फ़ोन को लेने की अब सोच रहे हैं। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और इसी तरह के रिव्यूज़, अनबॉक्सिंग्स और टेक न्यूज़ देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।